हमें अपना प्यार देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिए।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
नमस्कार, जय श्री कृष्णा, श्री राधे। बहुत स्वागत है आप सबका सुबह सुबह के इस खास कार्यक्रम ज्योतिष दिशा सत्य की राह में। आपके साथ मैं हूं आपका AstroFriend Santosh Santoshi. और कल्चर वैली को आप लोगों ने जो उड़ान दिया है, मैं बताए बिना रह नहीं पा रहा हूं। पुणे में भी सांगली से एक माताजी आई थी, उन्होंने ज़मीन ही हमें दे दिया है। ये रजिस्ट्री का कागज़ वो मैं दिखाऊं आप लोगों को, वो दे के चली गई हमको। देखिए, शायद आप लोग को उजाले की वजह से, रोशनी की वजह से नहीं दिखाई देगा, बट ये हमारे लिए इतना इतना बड़ा उत्साहवर्धक चीज़ है कि हमें उन्होंने करीब, जिसकी मार्केट वैल्यू करीब 25 से 26 लाख रुपए है और भी होगी, तो वो हमें हमारी संस्था के नाम आपने किया है। आप लोगों से भी मैं आग्रह करता हूं कि आप जो दे सकते हैं, मेरे लिए नहीं है ये, आपके राष्ट्र के निर्माण के लिए। मैं बार-बार इस बात को दोहराऊंगा, मुझे नहीं चाहिए उसमें से। मैं तो ज्योतिष विद्या ही हमारे रग रग में बसी है, हमारे ब्लड में है, तो इस विद्या से ही हम और हमारा परिवार अच्छे से सुखी और शांति के साथ अपना भरण पोषण कर रहा है। हमें अब लाखों करोड़ों लोगों का भरण पोषण करना है। आप सबके शक्तियों की जरूरत है। बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जिनके पास बहुत सारी ज़मीनें हैं, शायद आपके लिए निरर्थक हो, लेकिन अगर आप हमारे नाम करेंगे तो हम उस कागज़ के दम पर हम बहुत कुछ खेलेंगे, हम बहुत कुछ खेलेंगे। हम बैंक से बहुत सारा पैसा ले सकते हैं, जिससे हम बहुत सारे उन्नतशील कार्य कर सकते हैं, अपनी यूनिवर्सिटी को सेट करने के लिए हम प्लान कर सकते हैं। आप लोगों को करना है नवरात्रि 2019 अक्टूबर वाली, क्वार कार्तिक के आसपास वाली तक विश्वविद्यालय का एक, एक मूर्त खाका खिंच जाए, स्टेट फाइनल हो जाए कि किस स्टेट में हम लोग कल्चर वैली यूनिवर्सिटी प्लान करेंगे।
वहाँ की सरकार से भूमि आवंटन के लिए आग्रह हो जाए, उनको अपना हम प्रस्ताव भेज सकें। यहाँ तक आप लोग हमें उत्साहित कर दीजिए। आप लोगों से हम उत्साह मांगते हैं, बस आप इतना हमें कह दीजिए लोहकार करके कि एस्ट्रो फ्रेंड आप आगे बढ़िए, हम आपके साथ हैं, सब मिल जाएगा इतने से, सब इतने से ही मिल जाएगा। चलिए हम आते हैं आज के विषय पर। आज के ब्रह्मास्त्र में हम आपको बताएंगे कि किस तरह से गौ माता से आप एक वरदान मांग सकते हैं। वरदान मांगने की एक अद्भुत विधि हम आपको बताएंगे, थोड़ा सा इंतजार करिएगा। आज का पंचांग मार्गशीर्ष माह शुक्ल पक्ष नवमी तिथि, चंद्रमा मीन राशि में, नक्षत्र आज का रेवती है। रेवती नक्षत्र का स्वामी बुध होता है और बुध की आज महादशा रहेगी। सूर्य संक्रांति हो चुकी है, जैसा हमने बताया था कल ही। योग रहेगा वरियान, तदनुसार दिनांक 17 दिसंबर दिन सोमवार। सोमवार को राहु काल सुबह साढ़े सात बजे से नौ बजे तक रहता है। राहु काल में नया और शुभ काम का आरंभ नहीं किया जाता। गुली काल दोपहर डेढ़ बजे से तीन बजे तक, कुछ भी चाहे कर सकते हैं, काम आपके बन जाएंगे। तो गाय से कैसे वरदान लिया जाएगा, ये आज का हमारा विषय रहेगा। तड़कता भड़कता हुआ बहुत प्यारा सा विषय रहेगा, मजा आएगा आपको, देखिएगा। पहले ग्रहों की बात कर लेते हैं। सूर्य शनि एक साथ धनु राशि में आ चुके हैं और केतु मकर में, कुंभ का मंगल, चंद्रमा मीन राशि में, राहु kark में और शुक्र tula में, बुध बृहस्पति vrishchik में। बताया हमने आपको कि आज बुध की महादशा में सूर्योदय हुआ है। mesh राशि, आज mesh वालों को नए सप्ताह में कुछ नई जिम्मेदारियां मिल सकती हैं। धन आपके पास अच्छा आएगा, बड़े कॉन्ट्रैक्ट आपको मिल सकते हैं, आप सरकार से कुछ अच्छी चीजें हासिल कर सकते हैं। सामाजिक दायित्व की पूर्ति होगी, जमीन जायदाद का भी आज लाभ मिलेगा। क्या विशेष करना है? हाँ, कार्य क्षेत्र में दबाव बढ़ेगा। विशेष क्या करना है आज? आज एक नींबू किसी पौधे के नीचे रख दीजिएगा। क्या नहीं करना है आज? स्वास्थ्य के साथ लापरवाही नहीं करना है। ब्राउन कलर शुभ है, साठ प्रतिशत का भाग्य है। vrishchik वृष राशि, सॉरी वृषभ राशि, टॉरस। आज वृषभ वालों के लिए कार्य क्षेत्र में थोड़ा सा तनाव रहेगा। कुछ आपके विरुद्ध षड्यंत्र आज उजागर हो सकते हैं। खर्च की अधिकता आपको परेशान करेगी। आज पति पत्नी के बीच कुछ वैचारिक दूरी बन जाएगी। संपदा में आज समस्या आ सकती है। लड़ाई झगड़े का कुछ योग बन रहा है। पड़ोसियों के साथ विवाद पैदा हो सकता है। क्या विशेष करना चाहिए वृषभ वालों को आज के दिन? आज मीठा खा के घर से निकलिएगा। क्या नहीं करना है आज? वृषभ राशि वाले किसी अजनबी पर आज भरोसा ना करें। स्लेटी रंग शुभ है, सत्तावन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। mithun राशि, दसम में चंद्रमा आपके नक्षत्र में, रेवती नक्षत्र में है, तो आज का दिन आपका दिन है। जो चाहेंगे आज मिल सकता है। नई नौकरी की संभावनाएं हैं, इंटरव्यू में सफलता आज मिलेगी। आज थोड़ा सा शाम के बाद सर में दर्द, भारीपन हो सकता है, कुछ प्रेशर फील कर सकते हैं। शादी आज तय हो सकती है, लड़का लड़की दिखाने का कार्यक्रम आज संपन्न हो सकता है। क्या विशेष करना चाहिए आज? आज मैक्सिमम काम निपटा लीजिएगा। क्या नहीं करना है आज? यात्रा अवॉइड करिएगा। ग्रे कलर शुभ, सतहत्तर प्रतिशत का भाग्य आपके साथ। kark राशि, बड़बोलापन आज नुकसान देगा, रिश्तों में तलखी आ सकती है। नया प्रोजेक्ट कर तो डालेंगे लेकिन कुछ नुकसान के साथ। शादी की बात आज फाइनल होते होते रुक सकती है। नया प्रेम संबंध धोखा दे देगा आपको। आज किसी को भी अपने राज के बात नहीं बताने हैं। क्या करना है? दबाकर आज पढ़ाई करिए, अध्ययन करिए। शुभ रंग सफेद, भाग्य प्रतिशत अट्ठावन। singh राशि, चंद्रमा आपसे अष्टम में आने के कारण आज स्वास्थ्य में थोड़ा सा उठा पटक दे सकते हैं। कुछ स्वास्थ्य आज ढीला महसूस करेंगे। सर में दर्द, शरीर में दर्द, कुछ बुखार या खांसी की भी संभावना बन सकती है। कार्य क्षेत्र में थोड़ा दबाव महसूस करेंगे, प्रेशर महसूस करेंगे। बॉस की उम्मीदें आपसे बढ़ जाएंगी। पति पत्नी के बीच रिश्ता आज मधुर रहेगा। परिवार में आज आपको छोड़कर लगभग हर कोई प्रसन्न रह सकता है। क्या विशेष करना चाहिए? आज भावनात्मक रूप से मजबूत होना चाहिए। क्या नहीं करना है? आज singh राशि वालों को इधर की बात उधर नहीं करना है। बैंगनी रंग शुभ, पचास प्रतिशत का भाग्य है। kanya राशि, कला क्षेत्र में आज कुछ विशेष ख्याति अर्जित करेंगे। आज धन की स्थिति अप्रतिम है। रुके काम आपके बन जाएंगे। परिवार में मांगलिक कार्य संपन्न होगा। धन की स्थिति आज अच्छी रहेगी। आज रुका धन वापस भी मिल जाएगा। जमीन के विवाद से बाहर निकलेंगे। kanya राशि वालों को क्या विशेष करना चाहिए? आज किसी को दही दान कर दीजिएगा। और क्या नहीं करना है? अगर आपकी राशि kanya है तो आज किसी पर भी भरोसा मत कर लीजिएगा। हरा रंग शुभ, इकसठ प्रतिशत का भाग्य है। tula राशि, शुक्र अपने घर के हैं और शुक्र अभी वर्तमान में पंद्रह डिग्री के स्वाति नक्षत्र राहु के नक्षत्र में है। आपके घर में शुक्र का अपने घर का रहना, राहु के नक्षत्र में रहना ओवर कॉन्फिडेंस बढ़ा सकता है। ध्यान दीजिएगा, ओवर कॉन्फिडेंस घातक होता है। कर लेंगे, हो जाएगा, कैसे नहीं होगा टाइप सोच डेवलप हो सकती है।
रिश्तों का चयन बहुत सोच समझ कर करिएगा। बिजनेस अभी रुक जाइए। नए वाहन की खरीद फरोख्त में सावधानी बरतिएगा। बहुत सोच समझकर सिग्नेचर करिएगा। समस्याएं अचानक से बढ़ सकती हैं। तुला राशि वालों के लिए क्या विशेष करना चाहिए? आज के दिन अपने आप पर अंकुश लगा के रखिएगा। क्या नहीं करना है? अगर आपकी राशि तुला है तो आज किसी बाहरी के साथ ज़्यादा दूरी यात्रा नहीं करनी है। शुभ रंग आपके लिए लाल, भाग्य प्रतिशत पचपन। vrishchik राशि, क्रोध की अधिकता परेशान करेगी। कार्य क्षेत्र में बहुत सारे ऐसे अवसर मिलेंगे जहां पर आपको क्रोध के कारण नुकसान दिखाई देगा। अगर आपकी राशि vrishchik है तो आज नौकरी छोड़ने की सोच परेशान कर सकती है। बॉस के साथ भी आज थोड़ा सा मनमुटाव रहेगा। और सबसे बड़ी चीज़ कि जिससे आप बहुत प्यार करते हैं उसके साथ कुछ स्थिति विकराल रूप ले सकती है। ये आपको थोड़ा सा ध्यान देने की आवश्यकता यहाँ पर रहेगी। अगर आपकी राशि vrishchik है तो आज क्या खास करें, आज किसी को मिठाई गिफ्ट कर दीजिएगा। और क्या नहीं करना है आज, आज vrishchik राशि वालों को नौकरी स्विचिंग के लिए किसी से बात नहीं करनी। गुलाबी रंग शुभ, पचास प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। धनु राशि, गुस्सैल स्वभाव आपका परेशान करेगा। आज हो सकता है आपको ऐसा लगे कि क्रोध कुछ रिश्ते आपसे दूर कर रहा है। धनु राशि वालों को बहुत विचार करके और फिर ये सोचना है कि अब हमसे क्या होगा, फिर स्थिति आपकी पक्ष में आ जाएगी, फिर आप सही से सब कुछ कर सकेंगे। अगर आपकी राशि धनु है तो आज यात्रा और व्यापार दोनों एक दूसरे के साथ कंबाइन होकर के आपके लिए बहुत अच्छी स्थिति पैदा करने के लिए तैयार है। रुके धन की प्राप्ति भी आज धनु राशि वालों को हो जाएगी और आज कोई नया आपके जीवन में प्रवेश भी कर सकता है। बहुत अच्छी स्थिति है धनु राशि वालों के लिए। आज क्या खास करना चाहिए? आज रुपए पैसे के लेन देन बहुत सावधानी से करनी चाहिए। और क्या नहीं करना है आज, आज किसी को भी पलट के जवाब नहीं देना है। पीला रंग शुभ, सत्तावन प्रतिशत का भाग्य साथ देगा। makar राशि, चंद्रमा आपकी राशि से तृतीय भाव में आकर के भाई बहनों के बीच के प्रेम संबंध को आज मजबूत करेंगे। आज भाई बहनों के साथ बहुत सालों बाद मुलाकात हो सकती है। कहीं यात्रा से लाभ तो कहीं नए निवेश का फायदा। आज कोई आपको उपहार भी देने आएगा। हम्म, स्थिति अच्छी रहेगी। आज अगर आपकी राशि makar है तो अपने उत्साह को, अपने बल को, अपने पौरुष को लगा कर रखिएगा, दिखा कर रखिएगा।
नया कॉन्ट्रैक्ट मिल सकता है। कला क्षेत्र वाले जो हीरो हीरोइन है, आए है, आज का दिन आपके लिए बेहद अनुकूल रहेगा। क्या विशेष करना चाहिए अगर आपकी राशि मकर है? आज मकर राशि वालों के लिए खीर, या अब खीर बनाने में टाइम लगेगा तो मैं बताता हूं, कच्चे दूध में पका हुआ चावल डालकर एक चुटकी चीनी डालकर कहीं पौधे के नीचे रख दें या किसी जानवर को खिला दें, पालतू जानवर को नहीं। क्या नहीं करना है आज? नई किसी महिला दोस्त पर विश्वास नहीं करना है। काला रंग शुभ, उनहत्तर प्रतिशत का भाग्य। कुंभ राशि, विदेश जाने के अवसर प्राप्त होंगे। शिक्षा में आज मन लगेगा। आज मैम आपकी प्रसन्न रहेगी। आज नया व्यापार आरंभ करने पर विचार किया जा सकता है। आज परिवार संग कहीं घूमने टहलने का कार्यक्रम बन सकता है। थोड़ा सा दोपहर के बाद ये ध्यान देना है, स्वास्थ्य तो नहीं खराब कर रहे हैं आप, काम ज्यादा आराम कम। आज बॉस आपसे बहुत प्रसन्न रहेंगे। कई बार ऐसे अवसर भी आपको मिलेंगे अगर आपकी राशि कुंभ है कि अब ये काम छोड़ दिया जाए, लेकिन वही काम बाद में अक्टूबर के बाद आपको बहुत फायदा देगा। कुंभ राशि वालों के लिए दोस्तों के साथ घूमने टहलने का कार्यक्रम बन सकता है। क्या विशेष करना चाहिए आज के दिन? आज किसी को दवा का दान कर दीजिएगा। और क्या नहीं करना है, आज माँ के साथ जुबान नहीं लड़ाना है। काला रंग शुभ, इकसठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। meen राशि, अंतिम राशि, गऊ से कैसे ले वरदान ये हम बताएंगे। पहले meen राशि की बात कर लेते हैं। धन आज आपके पास चल कर आएगा। रुके धन की प्राप्ति के संकेत मिल रहे हैं। आज नया दोस्त कोई आपके काम आने वाला है। अचल संपत्ति की भी प्राप्ति है। नया मकान खरीद सकते हैं। आज लड़की की शादी तय हो सकती है। लड़के के लिए भी बहुत तय होने की योग बन रहे हैं। आज कहीं आउटिंग पर भी आप जा सकते हैं। आज meen राशि वालों को अद्भुत फायदा होने जा रहा है। क्या वक्त लगेगा देख लीजिएगा। विशेष रूप से आपको क्या करना चाहिए आज? आज भोजन करके घर से प्रस्थान करिएगा भैया। क्या नहीं करना है आज? आज अपने प्रेम को रुसवा नहीं करना है, रूठने नहीं देना है। प्रेम से याद आया, लव टिप हर दिन टिकटॉक पे मैं देता हूँ। हम्म, टिकटॉक पे एस्ट्रो फ्रेंड जीरो एट देखिएगा जा करके। चलिए, ये तो हर एक का राशिफल हो गया। meen राशि के लिए ऑरेंज कलर शुभ है, पैंसठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। सक्सेस की और उसके बाद गाय से कैसे मांगे वरदान। तीन चुटकी चावल किसी पौधे के नीचे रख दीजिएगा। बस ये आज की सक्सेस की, आज के दिन को महाशुभ करने के लिए। चलिए बढ़ते हैं आगे। आज का भाग्याक्षर और इसके बाद ब्रह्मास्त्र।
mesh धा अक्षर, वृषभ फा, mithun झा अक्षर, kark का भी झा है, singh के लिए धा अक्षर, kanya के लिए दा, tula के लिए चा अक्षर, vrishchik के लिए खा, dhanu के लिए गा अक्षर, makar के लिए ता, कुंभ के लिए ला अक्षर, meen के लिए बा। ये आपका शुभ भाग्याक्षर है। तो आइए बारी आ गई जानने की आज के ब्रह्मास्त्र की। बहुत स्वागत है आपका। यह है ब्रह्मास्त्र स्पेशल ज्योतिष दिशा सत्य की राह। आज हम आपको बताएंगे कि गौ माता जो हम सब की माँ जननी तक की संज्ञा पा चुकी हैं, जिनके विषय में कहा जाता है कि कामधेनु के रूप में समुद्र मंथन के साथ चौदह रत्नों में से एक रत्न के रूप में इनकी भी उत्पत्ति हुई थी, जो वाल्मीकि ऋषि के आश्रम में रहीं और जिनकी वजह से विश्वामित्र विश्वामित्र बने, जो भी कह लीजिए, अलग एक दृष्टांत है, प्रसंग है, वो बताएंगे हम। उस गाय में शास्त्रोक्त हर अंग में कुछ न कुछ तीर्थ और पुण्यशाली चीजें बताई गई हैं। अब इतनी जब व्याख्यानों में इतना कुछ उनके विषय में कहा गया तो हम लोगों से कैसे अछूती रहेंगी। तो तमाम उपायों में गऊ को कुछ न कुछ देने से, खिलाने से कुछ न कुछ प्राप्ति रहा है। खास तौर पे संतान के मामले में तो मैंने प्रत्यक्ष देखा है कि अगर गौ उपासना आप करते हैं तो संतान के मामले में ये मानकर चलिए कुछ न कुछ शुभता मिलनी ही मिलनी है। तो आइए आज हम बताते हैं आपको कि कैसे एक छोटा सा क्रिया आपके लिए एक वरदान देने का काम करेगा। किसी भी शुक्ल पक्ष के शुक्रवार को, जैसे अभी शुक्ल पक्ष चल रहा है, शुक्रवार के दिन कटोरी में एक कच्चा दूध, मेवा, गरी, छुहारे, किशमिश, मुनक्का आदि ड्राई फ्रूट्स, मेवा, सोंठ और तुलसी की एक दो पत्तियां डालिए। एक कटोरी साफ सुथरी लीजिए और उसमें इतनी सारी चीज़ें, क्या क्या स्क्रीन पर देखिए, कच्चा दूध, मेवा, सोंठ और तुलसी की पत्तियां। इसमें क्षेत्रीय लोगों को सोंठ और मेवा वगैरह जो ना पसंद ना पता हो क्या कहते हैं, ये आप लोग गूगल कर लिया करिए, सोंठ इन इंग्लिश समझ में आ जाएगा, मुझे भी नहीं पता है। सामने रखकर एक माला, that means 108 बार गायत्री मंत्र का जाप करना है। गायत्री मंत्र का जाप करना है एक माला 108 बार। और इसके बाद अपने दाहिने हाथ की तर्जनी, that means index finger, तर्जनी उंगली से चलाइए आप क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज दक्षिणावर्त, इंडेक्स फिंगर से दक्षिणावर्त चलाइए।
सात बार, ग्यारह बार, बंधन नहीं है। और फिर अपनी इच्छा जो आप चाहते हो, क्या चाहते हैं ये आप डिसाइड कर लीजिएगा। अपनी इच्छा कहते हुए इस दूध को जिसमें सामग्री डाला है, ये गाय को पिला देना है या उसकी हौद में डाल देना है। लगातार तीन शुक्रवार करना है। समय फिक्स कर लीजिएगा कि कब आप करना चाहते हैं। सुबह, दोपहर, शाम में जब भी आप करना चाहें आप कर लीजिए। सात्विक रहिएगा, पत्थर फिंगर्स में निकाल फेंकिएगा, कोई पत्थर नहीं पहनना है। देखते हैं तीन शुक्रवार में किसकी किस्मत का फैसला चेंज होता है। Thank you so much. ये प्रयोग है, एक्सपेरिमेंट है, तार्किक है, हर प्रकार से सिद्ध करने वाला है। अब कल और मुंबई में, इसके बाद सीधे गाजियाबाद और गुवाहाटी जल्दी आ रहा हूं। नमस्कार, जय श्री कृष्णा, जय जय श्री राधे। हमें अपना प्यार देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिए।